बिहार में चारों सीटों पर एनडीए के उम्मीदवार भारी मतों के अंतर के साथ जीतने जा रहे हैं। अब tejashwi yadav जी तो इस तरह के बयान देते ही रहेंगे, आखिर कार्यकर्ताओं के मनोबल को बढ़ाना भी तो है। जिस तरह पिछली बार शून्य सीटें राजद के खाते में आई थीं, इस बार भी शून्य सीटें ही आएंगी।
लोकसभा चुनाव 2024 के पहले चरण के मतदान को लेकर tejashwi yadav ने कहा कि महागठबंधन की सरकार चारों सीटों पर जीत दर्ज कर रही है और वहीं उन्होंने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि बीजेपी की फिल्म यानी कि 400 पार वाली फिल्म पहले दिन ही सुपर फ्लॉप हो गई। अब वहीं इस पर JDU प्रवक्ता Abhishek Jha ने अपनी प्रतिक्रिया दी और आपको बता दूं कि Abhishek Jha ने भी राजद पर निशाना साधा है, महागठबंधन पर निशाना साधा है और निशाना साधते हुए Abhishek Jha ने कहा कि पिछले बार ये लोग शून्य सीटें भी नहीं ला पाए थे और इस बार भी इनको शून्य सीटें नहीं मिलने वाली है, कोई भी सीट इनको नहीं मिलेगी। बाकी इस पूरे मामले पर और इसके साथ ही tejashwi yadav के बयान पर Abhishek Jha ने क्या कुछ कहा है, पहले आप उनकी बातों को सुनिए।
आधी लड़ाई तो मनोबल से जीत ली जाती है और जब एनडीए के कुनबे के मनोबल को बढ़ाने के लिए जनता का आशीर्वाद प्राप्त है, तब क्या सोचना है। पहले चरण के चुनाव देश में संपन्न हुए हैं। एनडीए ने बहुत बड़ी लीड पहले ही ले ली है। बिहार में चारों सीटों पर एनडीए के उम्मीदवार भारी मतों के अंतर के साथ जीतने जा रहे हैं। 400 पार का जो लक्ष्य है उसमें चार सीटों का कंट्रीब्यूशन बिहार से पहले ही हो चुका है। अब tejashwi yadav जी तो इस तरह के बयान देते ही रहेंगे, आखिर कार्यकर्ताओं के मनोबल को बढ़ाना भी तो है, टूटने नहीं देना है, क्योंकि उन्हें मालूम है जिस तरह पिछली बार शून्य सीटें राजद के खाते में आई थीं, इस बार भी शून्य सीटें ही आएंगी। लेकिन अभी छह चरणों के चुनाव बाकी हैं, कार्यकर्ता हतोत्साहित न हो जाए, मार्जिन हार का और बढ़ न जाए, इसलिए इस तरह के बयान दे रहे हैं। राजद और महागठबंधन के पास चुनाव जीतने की चुनौती नहीं है, बल्कि किस तरह जमानत बचाई जाए उम्मीदवारों की, इसकी चुनौती है।
तो जैसा कि कुछ इस तरीके से Abhishek Jha ने tejashwi yadav के बयान पर अपनी प्रतिक्रिया दी है और उनका साफ तौर पर कहना है कि पहले चरण के मतदान में ये साफ तौर पर देखा गया कि एनडीए किस तरीके से चारों सीटों पर जीत दर्ज करने वाली है और वहीं 400 पार वाले में चार सीटें तो एनडीए की कंफर्म हो गई है, भाजपा की कंफर्म हो गई है। लेकिन अब इससे वही tejashwi yadav को लगने वाला है कि उनका कुछ भी नहीं हो सकता है, जिसकी वजह से वो ऐसा बयान दे रहे हैं। वो अपने प्रत्याशियों को, अपने उम्मीदवारों के लिए, अपने लोगों का मनोबल बढ़ाने के लिए ऐसा बयान दे रहे हैं, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि अब उनका कुछ नहीं हो सकता है, क्योंकि अभी छह चरण का मतदान बाकी है और इसीलिए वो अपने उम्मीदवारों को, अपने प्रत्याशी, अपने लोगों के लिए उनका मनोबल बढ़ाने का काम कर रहे हैं, जिसको लेकर वो इस तरीके का बयान दे रहे हैं। और वहीं उन्होंने ये भी कहा कि जनता सब कुछ जानती है और जनता को सब कुछ पता है कि किसे जिताना है और किसे हराना है। बाकी इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे फर्स्ट बिहार झारखंड। धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.